DMCH के डेंगू वार्ड में भर्ती मरीज निकला कोरोना पॉजिटिव, संक्रमण फैलने की आशंका। DMCH के डेंगू वार्ड में भर्ती मधुबनी राजनगर का व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव निकला है। रविवार को DMCH में हड़कंप मच गया, जहां आनन फानन में मरीज को एनएमसीएच रेफर कर दिया गया। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार उक्त मरीज कोरोना के हाई रिस्क जोन मुंबई में रहता था। करीब 10 दिन पूर्व वह मधुबनी के राजनगर अपने घर आया। वह टीबी और एचआईवी रोग से ग्रसित था। डॉक्टरों के मुताबिक 15 मई को वह मधुबनी सदर अस्पताल में भर्ती हुआ था। वह कोरोना पॉजिटिव की जांच के लिए सैंपल लिया गया। DMCH के अधीक्षक डॉक्टर आर आर प्रसाद ने कहा कि शनिवार को उस मरीज को मधुबनी सदर अस्पताल से DMCH की इमरजेंसी रेफर कर दिया गया। उस समय मरीज या उसके साथ आए व्यक्ति ने इसे गुप्त रखा कि कोरोना पॉजिटिव जांच के लिए उसका सैंपल लिया गया है। डॉक्टर प्रसाद ने बताया कि मरीज की स्थिति गंभीर थी। पीपीई किट पहनकर डॉक्टर ने उसका इलाज किया। वहां से डेंगू आइसोलेशन वार्ड में रखा गया। प्रारंभिक जांच से पता चला कि वह टीबी और एचआईवी से ग्रसित था। शरीर में खून की कमी थी। रविवार को ऐसा सूचना आई कि मधुबनी सदर अस्पताल की जांच रिपोर्ट में वह कोरोना पॉजिटिव पाया गया। अधीक्षक ने कहा कि लक्षणों को देखकर उन्हें स्वयं की उसकी तहकीकात करवाएं कर, जो कि सच निकला और उसे एनएमसीएच रेफर कर दिया गया। दरभंगा में अब तक 16 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए जा चुके हैं। एक को छोड़कर सभी के सभी मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता से आए हुए थे, जो DMCH के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती थे। इनमें से छह लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। अन्य कोरोना पॉजिटिव मरीज का इलाज आइसोलेशन वार्ड में चल रहा है।